हेलो स्टॉकियन, मैं हूं Mohit Pathak, founder Stockia, and thank you for watching this video. और अगर आपको इस वीडियो के माध्यम से कुछ जानकारी मिले, कुछ नया ज्ञान मिले, तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। और अगर आप इस वीडियो के माध्यम से मेरे चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को तो सब्सक्राइब करिए ही, साथ ही साथ आप मेरे Telegram channel and Twitter ID को भी जरूर ज्वाइन एंड फॉलो करो, जिससे बेनिफिट क्या होगा कि आपको मैं यहाँ पे काफी अच्छे Stocks और अपॉर्चुनिटीज शेयर करता रहता हूँ, जिसका बेनिफिट आप उठा करके अपना कुछ पॉजिटिव आउटकम निकाल सकते हैं। प्लस इसके साथ साथ मैं अपने Twitter ID and Telegram channel पे प्रॉपर नॉलेज के साथ आपको चार्ट्स और एनालिसिस और अपॉर्चुनिटीज शेयर करता रहता हूं, जिससे कि फायदा दो तरीके से होगा। पहला फायदा, आप अगर इसमें अपना कुछ ध्यान, थोड़ा सा भी अपना दिमाग लगा करके ध्यान देंगे और ट्रेड करेंगे तो आपको पॉजिटिव आउटकम निकल सकेगा। दूसरा कि आपका नॉलेज इंक्रीज होगा। तो प्लीज नॉलेज अगर आए और ऐसे जो मैसेज हो उनको रीट्वीट करिए, तो ताकि मेरा ट्विटर प्रोफाइल भी ज्यादा फेमस हो। थोड़ा अभी देखिए कम ही लोग फॉलो कर रहे हैं, सो आप मेरी हेल्प करिए मुझे और ज्यादा लोगों तक पहुंचने में, और इससे आपका भी फायदा है, हमारा भी फायदा है, दोनों का फायदा है। और Telegram Channel को ज्वाइन करें, इससे क्या होता है, मैं लाइव मार्केट में Stocks और अपॉर्चुनिटी शेयर करता रहता हूँ। और आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे कि मैंने इसके नीचे सेलिंग बोली four three nine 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 five zero के नीचे, और वहां से ऑलमोस्ट आपका all the way one is to three का टारगेट अचीव हुआ, डेढ़ सौ पॉइंट से भी ज्यादा का फॉल। तो आप इन सब चीजों के बेनिफिट उठा सकते हैं। सो आप Telegram Channel को भी करें। अच्छा, इसके लिंक देखो, कहीं भी आप सिंपली Stockia सर्च करेंगे तो आप ये देखिए जो ग्रीन कलर का मेरा एस का सिंबल है वही मिलेगा, वो मिले तभी ज्वाइन करिए। और इस सब की मैंने link Telegram channel, Twitter ID के लिंक मैंने दे रखी है इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप दोनों जगह जाकर के ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए जिससे कि उनको भी बेनिफिट हो सके। चलिए, तो ये वीडियो बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैंने एक स्टॉक निकाला जस्ट आज मैं अपने कुछ आ, अपनी मास्टर फाइल से कुछ Stocks का फिल्टर करने का ट्राई कर रहा था। अब आप सोचो कि मास्टर फाइल क्या है, तो मैं कुछ फाइल्स बनाता हूं जिससे कि हमें ऐसी अपॉर्चुनिटीज मिलने का बेनिफिट होता है। जैसे कि आपको कुछ दिनों पहले मैंने सलासर के बारे में पोस्ट किया था, आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो आप देखिए वीडियो में अपडेटेड रहिए। सी यहाँ पे आप इसको नोटिफिकेशन बेल को दबा के रखें, प्लस शाम को आकर के एक बार देखो कि क्या मैंने कोई वीडियो अपलोड किया है, तो उससे फायदा क्या होगा। देखिए यहाँ पे सलासर मैंने अपलोड दो वीक पहले I think किया था, थर्टी एट के लेवल पे था वहां से, और थर्टी एट से ये ऑल the way Salasar अगर मैं बताऊं तो देखिए आपके सामने, ऐसा नहीं है कि जस्ट वो था, आपके सामने हमने I think thirty eight के लेवल पे कहीं पे था जब मैंने आपको चार्ट शेयर किया था, और वहां से ये ऑलमोस्ट आपका भाग चुका है। दो हफ्ते पहले अगर मैं देखूं तो इसका यहाँ पे ये वीकली है तो इसको डेली पे करना पड़ेगा, ये यहाँ पे कहीं पे था तो मैंने चार्ट आपके सामने शेयर किया था, और वहां से ऑल the way ये थर्टी फाइव, थर्टी एट, फोर्टी से भी मान लो तो पचास आ गया, तो आपका बहुत अच्छा रिटर्न निकल चुका।
तो ऐसे क्या होता है कि ये सी, और दूसरा देखो ट्रेड करो या ना करो वो अलग बात है, लेकिन एटलीस्ट नॉलेज जो मैं देता हूँ ना, जिस मेथड को मैं सिखाता हूँ आपको, वो बड़ा ही आसान है। आप अगर आप नए भी हो तो भी आप इसको सीख सकते हो, क्योंकि मेरा जो सिखाने का तरीका वो बड़ा आसान है। अब इसका कारण ये है कि मैं टीचर रहा हूँ, तो मुझे पता है कि किसी आ, किसी मैं बच्चों को पढ़ाता था तो किसी के दिमाग में किस चीज़ को कैसे फिट किया जाए वो मुझे बड़ी आसानी से आता है। तो बस वही मैं ट्राई करता हूँ और आप लोग उसको पसंद भी करते हो, सो इसके लिए थैंक यू। तो आप ऐसे अपडेट्स लेते रहिए, Stocks देखते रहिए आप और वीडियोस देखते रहिए और Stocks को आप रिसर्च करते रहिए। तो ऐसा ही एक हमें अपॉर्चुनिटी मिली है जिसका नाम है global Vectra hospitals, sorry helicopters, global Vectra helicopters. तो अब ये आ, देखो ग्लोबल हॉस्पिटल भी है इसलिए मे, मेरे मुंह से निकल गया, क्योंकि वो भी एक स्टॉक बड़ा अच्छा स्टॉक है। और यहाँ पे मैं अब इसको सिंबल लगा देता हूँ, ये रहा, ओके। तो चलिए अब इसमें क्या अपॉर्चुनिटी है, हमें कैसे देखना चाहिए और किस तरीके से हमें ट्रेड करना चाहिए, वो सब मैं आपको सिखा रहा हूँ। और ये थोड़ा ध्यान दीजिए कि ये जो भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसमें सिखा रहा हूँ, इस स्टॉक के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ, वो मैं जस्ट आपको सिखा रहा हूँ कि कैसे रिसर्च करी जाती है, कैसे Stocks को निकाला जाता है, देखा जाता है, वो सब मैं आपको सिखा रहा हूँ। इसका मेरा मतलब ये नहीं है कि आप जाकर के इसको बाई कर लो या सेल कर लो, क्योंकि इसमें रिस्क भी है। तो आप अपने रिस्क को समझिए और अपना एनालिसिस करिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से संपर्क करिए, देन उसके बाद ही आप ट्रेड करिए, ओके। तो आप इस वीडियो को देख के देखने के बाद तुरंत इसको बाई मत कर लेना एकदम से, आप पहले अपनी रिसर्च करना, देन उसके बाद करना, क्योंकि ये मेरा कोई बाई या सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। मैं आपको जस्ट सिखाना चाहता हूँ, आप थोड़ा प्रयास करिए। चलिए तो अभी हम सबसे पहले शुरू करते हैं इसके फंडामेंटल्स, और फंडामेंटल्स के बाद हम चार्ट पे आएंगे, बट उसके पहले जान लेते हैं कि ये कंपनी करती क्या है। देखिए जब भी आप नए लोग हो ना, तो मैं एक आपसे बोलता हूँ कि जब जो भी नए लोग हैं ना, एकदम जाकर के कंपनी की वेबसाइट पे जाकर देखो, कंपनी का देखो कंपनी करती क्या है। तो इससे हमें पता चलता है कि कंपनी जो है वो प्राइवेट हेलीकॉप्टर सर्विस प्रोवाइड करती है, और ये इंडिया की आई थिंक लार्जेस्ट है। यहाँ पे देखिए इन्होंने लिखा हुआ है is the largest private helicopter company in India. तो ये लार्जेस्ट प्राइवेट हेलीकॉप्टर कंपनी है, सर्विस प्रोवाइडर। प्राइवेट हेलीकॉप्टर का मतलब क्या है, देखिए इसको कॉमन से मैं समझता हूँ, इसमें अपॉर्चुनिटी कैसी है। देखिए आपको पता है कि ट्रैफिक है और एयरप्लेन्स है, और जो आप समझिए कि समझ लीजिए जैसे कि हर प्लेन हर जगह तो प्लेन जाती नहीं है, आप ये भी ध्यान दीजिए जो एयरप्लेन्स होती है हर जगह जाती नहीं है, तो हर जगह कहाँ जा सकता है, हेलीकॉप्टर जा सकता है, हेलीकॉप्टर जा सकता है। दूसरी चीज, जो रिच पर्सन है ना, उन्हें टाइम की बड़ी कदर होती है, तो वो अपने पैसे को नहीं देखते, अपने टाइम को देखते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं, तुरंत इसको एक तरीके से हायर कर लेते हैं, ओके। और इसमें हमें अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है, बट उससे ज्यादा मुझे इसमें टेक्निकल अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है। तो मैं आपको टेक्निकली ये चीज बताऊंगा, आप इसके फंडामेंटल में जाइए, क्योंकि फंडामेंटल भी उतना खूबसूरत नहीं है कि हमें एकदम बाई ही कर लेना चाहिए, बट मैं दोनों एस्पेक्ट बताऊंगा, फंडामेंटल भी बताऊंगा और टेक्निकल भी बताऊंगा। बट जो मैं जो जिस बेस पे मुझे ये स्टॉक मिला है वो टेक्निकल है, तो मैं आपको ये टेक्निकल सिखा रहा हूँ, फंडामेंटल को आप थोड़ा बहुत साइड में भी रखेंगे तो भी चलेगा। चलिए तो आपको पता चल गया ये क्या करती है, प्राइवेट हेलीकॉप्टर प्रोवाइडर है। और इससे हमें ये पता चलता है, अब ये इनका काम क्या है, देखिए ये क्या करते हैं ऑफशोर, जैसे कि आपको पता है ना कि जो ओएनजीसी और ये सब का क्या होता है, वहाँ पे प्लांट होते हैं बड़े बड़े इनके, कहाँ पे ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये समुंदर के बीच, तो वहां पे आने जाने के लिए आप एयरप्लेन तो लेके जाएंगे नहीं, ऐसा तो नहीं कि मुंबई टू गोवा आपने टिकट कटवा ली और चल दिए, वहां पे हेलीकॉप्टर ही जाता है। तो ये क्या करते हैं, ये उनको सर्विस देते हैं जो भी इनके इंजीनियर्स होते हैं या फिर जो भी आने जाने का काम होता है, तो ये ऐसी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। और अब मुझे लगता है कि इनका जो मैनेजमेंट है वो हमारी, मतलब कि हम रिटेल, रिटेल तो नहीं कह सकते <laughs> रिटेल कहाँ जाता है हेलीकॉप्टर लेने, रिच पर्सन जो प्राइवेट रिच पर्सन है उनको भी सर्विस देने का मतलब एक्सपेंशन का प्लान है, और वो हमें यहीं से पता चल रहा है। देखिए एक चीज आप समझिए कि किसी भी कंपनी में कोई फंडामेंटल चेंज होने वाला होता है तो हमें टेक्निकल में पता चल जाता है, जैसा कि आपको यहाँ मैं दिखा रहा हूँ। अब मैं गलत भी हो सकता हूँ, दोनों चीजें हैं, मैं गलत भी हो सकता हूँ, बट अगर हम सही रहेंगे तो हमें फायदा होगा। सो इंपॉर्टेंट हमें हम वो चीज देखते हैं। क्लियर? चलिए, तो अब इनका आप बिजनेस समझ गए, एकदम कॉमन है और कोई बहुत खास नहीं, आप इनके वेबसाइट पे जाकर के और ज्यादा रिसर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। अब इनके थोड़े से फंडामेंटल को देख लेते हैं। फंडामेंटल अगर हम देखें तो फंडामेंटल में ये कंपनी जो है ऑलमोस्ट 79 करोड़ की कंपनी है, बहुत ही छोटी कंपनी है, माइक्रो कैप इसको आप इसको बोल सकते हो। ओके, बुक वैल्यू इसकी 16 की है और करंट प्राइस जो है इसकी 56.9 की है। तो अगर आप देखोगे तो इसका जो आरओसी है वो माइनस में है, मतलब कि कंपनी प्रॉफिट नहीं कमा रही, मतलब आरओसी प्रॉफिट में है। और यहाँ पे आरओई देखिए ये भी नेगेटिव है, बट मैं टेक्निकल बेसिस पे आपको समझ रहा हूँ, मैंने कहा ना फंडामेंटल उतना ठीक नहीं है, तो हम टेक्निकल को थोड़ा चलते हैं और इसको हमें कौन सा लेके लॉन्ग टर्म होल्ड करना है देखते हैं। थोड़ा सा 10-5% का मिल जाएगा तो ठीक, नहीं तो फिर टाटा बाय बाय। चलिए, तो अब यहाँ पे देखते हैं जो फंडामेंटल वाइज है वो उतना ठीक नहीं है, बट हम चलते हैं थोड़ा और देख लेते हैं, फाइनेंशियल्स इनके देख लेते हैं कैसे थे। तो क्वार्टरली को हम छोड़ देते हैं, हम ईयरली में जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तो टू सेल्स जो उनका था 2011 में 232 करोड़ का था, और वहां से लेकर के अभी तक अगर मैं देखूं तो इनमें सिर्फ 100 करोड़ का ही गेन हुआ है, बाकी इसमें कोई गेन नहीं हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे थोड़ा सा गेन हुआ था, आई थिंक वो कोरोना का टाइम था या फिर हो सकता है कोई अलग कुछ सिस्टम रहा हो। ओके, तो उसकी वजह से इनको प्रॉफिट आया होगा। बट आई थिंक मुझे लगता है कि अगर ये ऐसे भी कंटिन्यू करेंगे तो ठीक ठाक है, मतलब डी ग्रोथ तो नहीं हो रही है, मतलब सस्टेन है ऐसा। और फिर आगे चल के अपॉर्चुनिटीज आएगी, आपको जैसा कि पता है, मैंने कहा ना कि जो ट्रैफिक की समस्या है प्लस टाइम का समस्या है, तो वो आगे चल के इनके लिए बिजनेस क्रिएट करेगी। मेरा ऐसा एक, एक जैसा कि एक सिल्वर लाइनिंग है, मतलब कि एक अपोजिट, एक हाइपोथेसिस है, ऐसा हो सकता है और ये नहीं भी हो सकता है, ये दोनों चीजें हैं, तो याद रखिए। अब इनके अगर हम डेट की बात करें तो यहाँ पे एक चीज अच्छी हुई है कि कंपनी ने अपना डेट घटाया है, 30 करोड़ से 40 करोड़ का जो इंटरेस्ट देते थे उसको लेकर के ये आए हैं ऑलमोस्ट 18 करोड़ 16 करोड़। तो अगर 30 करोड़ का 40 करोड़ का डेट जो इनका इंटरेस्ट, जो इंटरेस्ट देते थे ये लोग, तो इंटरेस्ट को घटा करके अगर 16 करोड़ किया है तो जाहिर सी बात है वो कंपनी के बैलेंस शीट में पैसा ऐड होगा और वो उसको एक सही तरीके से कुछ उसका इन्वेस्ट करेंगे तो और कंपनी का फाइनेंशियल कंडीशन सुधर सकता है। तो ये मुझे अच्छी बात लग रही है। सेल्स तो ठीक ठाक है, बट ये वाला जो मैटर ये मुझे थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। अब इसके आगे देखें तो प्रॉफिट अगर हम देखें तो कंपनी प्रॉफिट नहीं कर रही, यहाँ पे भी इन्होंने लॉस ही किया है। ओके, तो कंपनी लॉस ही कर रही है, बट फिर से मैंने, मैं यही बताऊँ कि जो फंडामेंटल है वो मुझे सिर्फ यही, अ, इंटरेस्ट सही लग रहा है, बट फंडामेंटल में खास उतना दम नहीं है। मैं टेक्निकली आपके सामने ही लेके आऊँ और आप इसको देखिए, आप ट्रेड मत करिए। मेरा ऐसा कहना है कि आप ट्रेड मत करिए, बस आप इसको देखिए, दो चार दस महीनों तक इसको एक तरीके से वॉच में रखिए, देखते हैं क्या होता है, तो आपको कुछ लर्निंग मिलेगी। ओके, चलिए अब मैं, अ, यहाँ पे आ जाऊं। अगर इनके डेट को देखूं तो यही मैंने कहा ना कि इनके पास रिजर्व काफी कम है और डेट ज्यादा है। ओके, तो ये डेट के चक्कर में फंसे हुए हैं और डेट काफी ज्यादा है। अब हम चलते हैं थोड़ा सा, आई थिंक यहाँ पे डेट तो ओके, बोरोइंग्स तो आई थिंक दूसरे टाइप का बोरोइंग बढ़ा होगा क्योंकि इनका इंटरेस्ट जो है वो कम हो रहा है। ओके, चलिए अब हम नीचे चलते हैं और अगर हम देखें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग तो 75% की प्रमोटर होल्डिंग है, मतलब प्रमोटर का अपनी कंपनी में कॉन्फिडेंस है, उनको लगता है कि आगे चल के चीजें ठीक हो जाएंगी। सो फंडामेंटल में उतना दम नहीं है, मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, ऐसा कोई मतलब ये नहीं कि मैं आपको बढ़ा चढ़ा कर बताऊं या फिर जो भी नेगेटिव चीजें हैं उनको पॉजिटिव चीजों से काउंटर करूं, मैं आपको जो है वही सिखा रहा हूं, मतलब बता रहा हूं। ओके, तो आप इसको देखो, आप कंपनी को एक्सेप्ट करो। ओके, चलिए अब मैं जाता हूं इसके सीधे सीधे चार्ट पे। अब चार्ट पे अगर हम आए तो देखिए यहाँ पे हमें, अगर मैं इसका वन मंथ का चार्ट ओपन करूं, वन मंथ के चार्ट में हमें दिखाई दे रहा है कि ये कंपनी ऑलमोस्ट इसने हाई लगा था, ऑल टाइम हाई जो इसका था वो 328 का लगा था, वहां से लेकर के ये 56 पे है। तो आपको यहाँ से दो चीजें पता चलनी चाहिए, जो नए लोग हैं वो ध्यान दो। जो नए लोग हैं सबसे पहले तो ध्यान दो कि आपको स्टॉप लॉस लगाना कंपलसरी होता है। आप अगर स्टॉप लॉस नहीं लगाओगे तो ऐसा हो सकता है कि 10 साल बाद भी आपका रेंज ना आए। लेट से आपने अगर इसको थ्री, तीन सौ, दो सौ, दो सौ तीस, दो सौ के आसपास बाई कर रखा होगा, तो आप अगर उसमें स्टॉप लॉस नहीं लगा तो ये आपका स्टॉप लॉस था, फाइनल स्टॉप लॉस था, मतलब अगर ये हो गया तो बात खत्म, टाटा बाय बाय, निकल जाओ। ओके, ऐसा हो सकता है कि वो आपका भाव आने में दसों साल लग जाए। आप देख सकते हैं कि ये वाला भाव आज तक नहीं आया है, जो कि था 2007 का जमाने का। ओके, तो 2007-8 के टाइम पे ये कंपनी में क्रैश हुआ, मार्केट में भी क्रैश हुआ था, उसके बाद से ये कंपनी उबर नहीं सकी। तो जो नए लोग हैं यहाँ पे एक पहली लर्निंग है कि आपको स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। ओके, क्यों? क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आने वाले 10-15 सालों तक भी आपका रेट ना आए, तो आप कितना ज्यादा रुकोगे। ओके, और दूसरी चीज, अगर आपने मार्जिन ट्रेडिंग ले रखी है तब तो आपको स्टॉप लॉस पक्का लगा लेना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि आप इंटरेस्ट भरते चले जाओ और आपको कुछ मिलने को ना हो। अब उसके बाद अगर आप देखें तो इसका दो यहाँ पे हमें एक आइडिया पता चलता है। दूसरी लर्निंग क्या है, देखिए कंपनी नीचे आती है, साइडवेज होती है, ये मंथली चार्ट है, आप ध्यान दीजिए, मंथली चार्ट मतलब काफी पुराना टाइम है। ओके, कंपनी क्या करती है, 2011 से देखते हैं हम 2014-15 तक ये साइडवेज थी। तो कंपनी क्या होती है, कंपनी गिरती है, साइडवेज हो जाती है, उसके बाद ये एक रैली देती है, फिर से गिरी, साइडवेज हो गई, क्या फिर से रैली देगी, ये सवाल है। ओके, इसीलिए तो मैं आपके पास आया हूं इस वीडियो को लेकर के। तो चलिए देखते हैं। अब ये क्लियर है कि भाई कंपनी, पहला पॉइंट हमें स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। दूसरी चीज, कंपनी गिरती है, साइडवेज होती है, उसके बाद एक अच्छी खासी रैली देती है, फिर उसके बाद फिर गिरती है। ओके, और अब ये गिरती क्यों है, इसमें भाई बढ़ जानी चाहिए, जैसा कि मैंने कहा ना कि आगे चल के ट्रैफिक की समस्या है, तो ये सब चीजें देखिए हर चीज अच्छी होती है पर उसको आने में टाइम लगता है। मैं आपको एक कॉमन एग्जांपल बताता हूँ।
भाई क्या हमें नहीं पता है कि आईटी की पावर क्या है या फिर इंटरनेट का पावर क्या है, हमें नहीं पता। आज हमें पता है कि इंटरनेट का पावर क्या था, लेकिन 2000 में, 2001 में आईटी बबल हुआ कि नहीं हुआ? हुआ ना बबल। तो पॉइंट वह है कि हर चीज का कुछ टाइम होता है। जैसे आप किसी पेड़ को, चाणक्य जी ने हमारे कहा था, आप किसी पेड़ को कितना भी खाद दे दो, कितना भी फर्टिलाइजर दे दो, कितना भी वाटर दे दो, कितना भी अच्छा केयर कर लो, वो जब तक टाइम नहीं आएगा, जब उसका सीजन आएगा फल देने का, तभी वो फल देगा। ओके, तो आप यहाँ पे याद रखिए कि जब जिसका सही टाइम आता है उसी टाइम पे वो चीज काम करती है और वही चीज होती है। तो उसका टाइम अभी नहीं आया था, आईटी का टाइम 2000 में नहीं आया था, उसमें टाइम था, उसका टाइम आया 2014-15 के बाद। तब देखिए आईटी रिवॉल्यूशन क्या हुआ। आज इंटरनेट इतना सस्ता है कि आप लोग यूट्यूब पे बैठ करके ये सब चीजें सीख रहे हो, पढ़ पा रहे हो, समझ पा रहे हो। मैं तो जिस टाइम पे सीख रहा था उस टाइम पे मैं, आपको नहीं पता है, मैं लगभग 2014, 13, 14 में स्टॉक मार्केट के बारे में सीख रहा था। तो मैं अपने कॉलेज में जाता था और 50-50 रुपए का वहाँ पे एक एक घंटे का चार्ज था, और वो भी कॉलेज मेरा कितना 20-20 किलोमीटर दूर था, 20 किलोमीटर दूर का कॉलेज मैं जाता था, साइकिल से हम लोग जाते थे। 2012, 13 या 14 की बात है, वहाँ पे मैं जाता था। और वहाँ पे कॉलेज से निकलने के बाद, चूंकि स्टॉक मार्केट में मेरा पैशन था, तो निकलने के बाद मैं आपका समझिए कि, अ, कभी दो चार हफ्ते तीन हफ्ते पैसे बचाता था तो जाकर के 50 रुपए इकट्ठा होते थे। फिर उसके बाद मैं उसको दे देता था, वहाँ पे साइबर कैफे होता था, तो एक एक घंटे में मैं वहाँ पे जाकर के चीजें, अ, मतलब पढ़ता था, स्टॉक मार्केट के बारे में जानता था, क्योंकि उस टाइम पे तो मोबाइल भी नहीं था हमारे पास और इंटरनेट की बात ही छोड़ दो। तो ये जो रिवॉल्यूशन हुआ ये टाइम आने पे हुआ। मैं जस्ट आपको ये समझा रहा हूँ कि, कि भी किसी भी रिवॉल्यूशन के आने का एक सही टाइम होता है, तो वो हुआ और आज देख रहे हैं आप इसका फायदा अभी हमें दिखाई दे रहा है। तो इसका भी हो सकता है कि टाइम हो, ओके, बट अभी नहीं आया है, तो जिसकी वजह से ये स्टॉक ऊपर गिर रहा है, ऊपर चढ़ रहा है और नीचे गिर रहा है। सो अब हम चलते हैं आगे, थोड़ा सा मैं बीच बीच में बहक जाता हूँ <laughs> तो आप थोड़ा ध्यान दीजिए। बट यहाँ पे अपन देखते हैं कि अब हमारे पास टाइम क्या है। तो देखिए जैसा कि ये स्टॉक साइडवेज में था, बड़ी रैली देता था, वैसे भी ये स्टॉक साइडवेज अब भी है, बट यहाँ पे हमें एक नई चीज सीखने को मिल रही है। आप जो नए लोग हैं देखिए यहाँ पे वॉल्यूम भी अच्छी खासी बन रही है। जब स्टॉक साइडवेज हो रहा है और ऑलमोस्ट ये साइडवेज है, आप समझिए कि 2019 से लेकर के अभी तक तो 3 साल हो गए स्टॉक साइडवेज ही है और इसमें वॉल्यूम बड़ी अच्छी खासी बन रही है। तो वॉल्यूम बनने से कॉन्फिडेंस ये मिलता है कि कोई ना कोई इसको माल दबा रहा है, ओके, कोई ना कोई चोरी चोरी चुपके चुपके इसको अपने डीमेट अकाउंट में भर रहा है, मतलब कि माल इकट्ठा कर रहा है, गुजराती में बोलते हैं माल भेगा कर रहा है, ओके, तो ऐसा हो सकता है, ओके। चलिए अब ये हमने मंथली देख लिया, अब हम थोड़ा सा वीकली आ जाते हैं, तो वीकली में देखते हैं। वीकली चार्ट को भी देखें, ठीक वैसा ही है, ये पूरा एक्यूमुलेशन ही मुझे दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम्स अच्छी खासी जनरेट हुए, तो वॉल्यूम जब बड़ी बड़ी बनती है तो ऐसा लगता है कि वहां पे कोई ना कोई एक्यूमुलेट कर रहा है। जब साइडवेज हो, वॉल्यूम अच्छी खासी हो, तो आपको देखना समझना चाहिए कि ये एक्यूमुलेट कर रहा है। अब डेली पे हम चलते हैं तो हमें एकदम फाइनल कंफर्मेशन और कैसे आपको ऐसे चार्ट पैटर्न में ऐसे पॉजिटिव एंट्री करना चाहिए वो मैं आपको सिखाता हूँ। देखिए अब अगर मैं यहाँ पे देखूं डेली चार्ट में, जो नए लोग हैं इसको डेली में देखिए, डेली चार्ट में ये स्टॉक हायर हाई का पैटर्न बनाना अब फिर से ट्राई कर रहा है। ओके, और ये ऑलमोस्ट ये आपका ऊपर ये फिर लो बन गया, बट अभी ये ऊपर जा रहा है तो ये नीचे से फिर से रिवर्स हो रहा है, फिर नीचे आ रहा है, और अब ये हो सकता है फिर से रिवर्स हो जाए, ऐसा मेरा मानना है। ओके, चलिए अब इसको हम और देख लेते हैं। एक सेकंड, आई थिंक ये हाँ ग्लोबल वेक्टर ही है। ओके, चलिए अब हमें ऐसे पैटर्न में देखो, पहली बात तो कंफर्मेशन क्या है, लो बना, उसके ऊपर हाई बना, उसके बाद लो बना, वो लो पिछले वाले लो से नीचे नहीं बना, अगर नीचे बन जाता तो फिर नेगेटिव था, ऊपर बन गया और ऊपर जाने का ट्राई कर रहा है, दैट मीन्स ये स्टॉक थोड़ा सा बुलिश है या फिर बुलिशनेस होने का ट्राई कर रहा है। ओके, अब चलिए हम देखते हैं कि इसमें हमें एंट्री कैसे करनी चाहिए। तो जब भी आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी मिले, ओके, जब भी आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी मिले तो आपको ऐसे में एंट्री कर लेनी चाहिए। आपका स्टॉप लॉस आपको थोड़ा टाइट रखना चाहिए। स्टॉप लॉस जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा ये वाला, यानी एक मिनट, ओके, ये आपका हो जाएगा स्टॉप लॉस। ओके, अब बोलोगे सर जी इतना बड़ा स्टॉप लॉस, ये तो गलत बात है। यस, बट मेरा थोड़ा तरीका अलग है, क्योंकि आप नए हो तो मैं आपको थोड़ा एक सही चीज सिखाना चाहता हूँ। अभी आप यहाँ पे पूरी क्वांटिटी मत लोड करिए, ओके, क्योंकि आप वॉलेटिलिटी को हैंडल नहीं कर सकते, और इसके बाद जब एक मेरा वीडियो आएगा तो आप उसको दे-, देखोगे तो और समझ में आ जाएगा। ओके, कि आप यहाँ पे थोड़ी क्वांटिटी लोड करो और आपकी फ्रेश क्वांटिटी अगली ऐड होगी 47 के रेंज में। ओके, मतलब आपको जब भी ऐसा कोई कुछ मिले अपॉर्चुनिटी, आप यहाँ पे किसी भी, देखो आप किसी भी बॉटम को कैप्चर नहीं कर सकते, सही जगह पे एंट्री नहीं ले सकते, आप बस ये कर सकते हो, अपना रिस्क मैनेज कर सकते हो बस, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते आप। ओके, तो बस वही आपके हाथ में है और आप वही करिए। आप यहाँ पे करिए क्या, 50% क्वांटिटी अपनी लोड करिए, या फिर आपको 50% यहाँ पे क्वांटिटी बाई करना चाहिए। अगली क्वांटिटी आपको बाई करना चाहिए यहाँ पे 47 में, तब उसके बाद आपको 43 के स्टॉप लॉस के साथ इसको होल्ड करना चाहिए और आपको टारगेट इसमें ऑलमोस्ट रखना चाहिए 70 का, और वो आने के लिए आपको कम से कम इसको 1 से लेकर के 3 साल तक का टाइम भी देना चाहिए। ओके, ये आपको होना, ये आपका होता है तरीका ट्रेड करने का ऐसी अपॉर्चुनिटीज में। क्लियर? तो आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस टारगेट मिल गया, अपॉर्चुनिटी मिल गई। ऐसे अब आप इसको कैसे समझोगे, देखो आप जब चार्ट को स्कैन करोगे ना तो आपको ऐसी जब भी कभी साइडवेज मिले तो आपको वहां पे समझ जाना चाहिए और वहां पे वॉल्यूम भी देखनी चाहिए, तो आपको ऐसे पे समझ जाना चाहिए कि कुछ ना कुछ इसमें अच्छा होने वाला है। ओके, तो ऐसे Stocks जब भी आपको मिले तो आप ऐसे में इसको देखो और वहां पे कुछ अपॉर्चुनिटी होने का ट्राई करो। अब बहुत से लोग इसमें क्या करते हैं, ब्रेकआउट का ट्रेड लेते हैं, तो ब्रेकआउट का ट्रेड आपका 71 के ऊपर होगा, जो कि ऑलरेडी आपका रिस्की है। अगर वहां से गिरेगा, जैसे देखिए ऊपर गया नीचे चला गया, फिर ऊपर गया नीचे चला गया, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट हुआ है कि नहीं हुआ है, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, देखिए आप ब्रेकआउट होने में एक ब्रेकआउट ट्रेडिंग में रिस्क क्या हो जाता है कि आपका स्टॉप लॉस थोड़ा सा चांस, मतलब स्टॉप लॉस होने का चांस ज्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पे आप अगर बाई करते हो ब्रैकेट के बाद, ब्रेकआउट के बाद आपका नीचे चला गया तो आपका फिर देखिए कोई मतलब नहीं। यहाँ पे फिर ब्रेकआउट होने के बाद फिर से फेल हो गया। सो बेटर यह है कि हम नीचे ही एंट्री कर ले, अगर स्टॉप लॉस होगा तो चलेगा, क्योंकि आप देखो नीचे से बहुत नीचे नहीं जा रहा, आप यहाँ पे देखो नीचे से नीचे नहीं जा रहा है, वो थोड़ा ऊपर ही जाने का ट्राई कर रहा है। तो हम अगर यहाँ पे एंट्री करेंगे तो हमारा रिस्क कम होगा। ओके, मैंने कहा ना कि आप सिर्फ अपना रिस्क मैनेज कर सकते हो और कुछ नहीं कर सकते। तो यहाँ पे हमारा रिस्क कम होगा और आप उसी को कर सकते हो। तो यही है ग्लोबल वेक्टर हेलीकॉप्टर्स। इसको अपने हिसाब से एनालाइज करिए और अगर सही लगे तो आप इसको ट्रेड कर सकते हैं, बट आप ट्रेड तभी करना जब आपको खुद अपनी एनालिसिस सही लगे और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर संपर्क करिएगा, क्योंकि ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है। ओके, और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, कुछ लर्निंग मिली हो, तो आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को और लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। और अगर आप मुझसे कुछ सीखना चाहते हैं तो आप मेरे इस वीडियो को देख करके, जो कि मेरे ट्वेंटी ऑफ दिसंबर को नई बैच चालू हो रही है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको चीजें सीखने को मिलेंगी और ये सब Stocks निकालने का मैं बड़ा ही आसान तरीका आपको बताऊंगा। सो अभी के लिए इतना ही। Thank you and wishing you all the best.